Mitti में Hari Hari kahiya जमी है, देख सकते हैं आप कैसी क्या ये Hari Hari kahiya जमी है। ये प्रॉब्लम किससे होता बताएंगे आपको और पूरा विश्लेषण करेंगे कि ये जो मिट्टी है, ये मिट्टी का पीएच लेवल अभी लगभग लगभग eight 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 point five के लगभग लगभग आ रहा है, मतलब इसका पीएच लेवल घसर गया है। तो इसका को मेंटेन करना पड़ेगा, पीएच लेवल ज़रूरी है मेंटेन करना। मेंटेन करेंगे तभी जाके आ, ये मिट्टी अच्छी भुरभुरी होंगी और इसमें पानी नहीं रुकेगा। अभी देखिए पानी रुका है, क्योंकि सबसे पहले तो अपने यहाँ यहाँ पे पूरा नेट लगा था, नेट निकाल लिया हमने, क्योंकि अभी बारिश ही चालू है, कंटिन्यू बारिश चालू है। उसके कारण क्या हो रहा था कि यहाँ पे पानी जमा रह रहा था और पानी सूख नहीं रहा था और या ड्रेन ड्रेन बराबर हो नहीं रहा था। पहले हो रहा था, फिर धीरे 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 वो प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगा। तो अभी इसमें अपन को क्या कि ये पहले मिट्टी को अभी तो मैं ये गुड़ाई कर ली, इसमें तो पेड़ लगे हैं तो गुड़ाई कर ली है और इसमें पेड़ है, तो अभी फ़िलहाल में हम क्या करने वाले हैं, ये मिट्टी को पूरा गुड़ाई कर करके पूरा ये करने वाले हैं और पेड़ को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होने देंगे, क्योंकि उसके साइड से पूरी गुड़ाई कर लेंगे और पूरी गुड़ाई करके उसमें अंदर तक की गुड़ाई करेंगे। अंदर तक की गुड़ाई इसलिए करेंगे क्योंकि उसमें ऑक्सीजन पहुंचना ज़रूरी है, बाकी सब चीज़ें पहुंचना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें से पेड़ भी हटा नहीं सकते अपन। पेड़ हटाएंगे तो अपन को और प्रॉब्लम ये हो जाएगा, पेड़ मर जाएंगे, शौक में जाएंगे, क्योंकि बड़े पेड़ हो गए हैं इसमें, अच्छी खासी है, इसमें भी बड़े पेड़ हुए हैं, अच्छी खासी फसल आ रही है, इसमें फसल आ रही है। तो ये मिट्टी को यहीं पे ट्रीटमेंट कर सकते हैं, जगह पे ही ट्रीटमेंट करने वाला मैं फार्मूला बताऊंगा आपको। जगह पे ही ट्रीटमेंट करने का फार्मूला इस वीडियो में आपको मतलब बताने वाला हूँ। और इसका जो प्रैक्टिकल है वो प्रैक्टिकल वीडियो भी आएगा। और ये हम आपको पहले बता रहे हैं कि ऐसी मिट्टी होने का कारण क्या है। सबसे पहले तो सनलाइट नहीं गिरना और पानी ज़्यादा जमा रहना, उससे क्या हो जाती है, ऐसी काई जमा हो जाती है, Hari Hari kahiya जमा हो जाती है। इसको सेवाल बोलते हैं, एक लैंग्वेज में सेवाल भी बोलते हैं और काई भी बोलते हैं। तो ऐसी Hari Hari kahiya, तो इसके लिए सबसे पहले तो अपन को इसकी पूरी गुड़ाई करना पड़ेगा। गुड़ाई मतलब पेड़ को इतना इतना पोजीशन छोड़ के पूरी गुड़ाई कर लेना पड़ेगा, पूरी गुड़ाई करना पड़ेगा, पूरे पेड़ के आजू बाजू में पूरी गुड़ाई करना पड़ेगा और मिट्टी ऐसी अपन को एक जगह समेट लेना पड़ेगा। और समेटने के बाद उसके बाद में उसमें सबसे पहले मिलाएंगे अपन रेत। रेत मिलाएंगे। रेत इसलिए कि इसका drain system अच्छा हो। वो drain system अच्छा हुआ तो ही इसमें फिर से वाटर नहीं जमेगा। तो drain system और इसमें चिकनाहट जो है वो वो भी चिकनाहट धीरे धीरे ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि हाथ में लिया तो ऐसी आ, उसका लड्डू नहीं बनना चाहिए, वो हाथ से छूट जाना चाहिए। तो तो उसके लिए अपन सबसे पहले तो इसकी गुड़ाई करने के बाद रेत मिक्स करेंगे। रेत लगभग लगभग ये इसमें जाएगी, दो घमीला रेत जाएगी। दो घमीला रेत मतलब दो घमीला आपको पता है जो इसका घमीला रहता है, जो अपना सिविल के काम का जो घमीला रहता है, मतलब पतीला बोलते हैं उसको, वही अपन को दो घम दो पतीला लेना है। वो लेने के बाद उसमें मिलाएंगे गोबर खाद, तीन तीन पतीला मतलब तीन घमीला गोबर की खाद मिलाएंगे और उस, उसको अच्छे से मिक्स करके, पूरा अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर उसको अच्छे से उसको में फैला देंगे अपन, पूरी जगह फैला देंगे। और पेड़ के जड़ को ज़्यादा उसको कुछ हानि नहीं होना चाहिए, उसके हिसाब से काम करेंगे। इसके अंदर पूरा वैसे ही काम करने वाले हैं, क्योंकि वो जो इसमें पेड़ लगे हैं, पेड़ उखाड़ नहीं सकते और पेड़ उखाड़ने के बाद पेड़ फिर से ज़िंदा होने के लिए बहुत टाइम चला जाता है, उसको फिर से वापस आने में बहुत टाइम चला जाता है। इसलिए पेड़ को पहले भी है, क्योंकि इसमें फल भी आ रहे, फूल भी आ रहे, देख सकते हैं फल भी आ रहे, फूल भी आ रहे, फूल आ रहे, फल आ रहे, मतलब सॉरी फल बोल रहे, सब्जियाँ वेजिटेबल आ रहे हैं, वेजिटेबल भी आ रहे हैं इसमें। तो अपन को इसमें ज़्यादा न हानि करते हुए अच्छे से ये मिट्टी की ये करना है। देखिए ऐसी सब्जियाँ हो जाती है इसमें, सब्जियाँ अच्छी बनती नहीं है, सब्जियाँ पनप नहीं पाती है, मिर्ची है तो मतलब उसके लिए अपन को इसको पहले सबसे पहले इसका drain system अच्छा करना है और इसमें थोड़ा खाद मिक्स करना है और अच्छे से देना है। फैलाने के बाद इसमें पानी देना नहीं है, क्योंकि मिट्टी गीली है, मिट्टी को सुखाना है, धूप पहले तो सनलाइट भी देना है उसमें, वैसी करके सनलाइट भी देना है। सनलाइट देने के बाद उसमें तीसरे दिन या दूसरे दिन या सनलाइट कैसी दिन भर कितनी धूप रहती है आपके इधर, उसके हिसाब से दूसरे दिन या तीसरे दिन वाटर देना है। वाटर बराबर drain system होना स्टार्ट हो जाएगा आपका। किचन गार्डन में जो भी मिट्टी है उसका बराबर ड्रेनेज सिस्टम चालू हो जाएगा, क्योंकि इसमें लगी है बोरी, ये बोरी में पूरा ड्रेनेज सिस्टम अच्छा है, क्योंकि ये बोरी जितनी आ, ये नहीं है, पतली बोरी है, ये देखेंगे तो इसमें से drain system अच्छा ही है, लेकिन थोड़ी सी मिट्टी के कारण, वो काई के कारण इसका drain system बहुत ही प्रॉब्लम आ रहा है। तो उसके लिए अपन ये पूरा काम कर रहे हैं और अच्छे से काम करेंगे कि पेड़ों को कुछ प्रॉब्लम ना हो, ऐसे ही काम करने वाले इसके ऊपर। और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे बाकी वीडियो देखिए, आपको इन्फॉर्मेशन वीडियो ही मिलेगी। इसमें आपको हम ये गार्डन के बा, बारे में, ऑर्गेनिक गार्डन के बारे में पूरा टॉपिक बताते हैं, इंटरेस्टिंग टॉपिक बताते हैं, घर में कैसे बना सकते हैं टेरेस पे, और टेरेस पे टेरेस को ना कुछ होते हुए, मतलब टेरेस में ना सीपेज ना आना चाहिए, कैसी बनाना है, क्या बनाना है। हमने स्टार्टिंग से गार्डन बनाया है, उसके ऊपर पूरा हमने एक एक वीडियो अपलोड किया है। ट्रे बनाने का वीडियो, ये टीन के ट्रे है, कबाड़ से बना हुआ ट्रे है, ये बिकत लाया नहीं है, टीन कबाड़ वाली थी, कबाड़ से हमने ये गार्डन रेडी किया है और अच्छे से किया है, बहुत अच्छे से। इसका drain system भी बहुत अच्छा है। थोड़ा सा क्या रहता है, साल भर के बाद ये प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाता है। अपन मैंने क्या किया था, यहाँ का नेट नहीं निकाला था, तो नेट नहीं निकाला था उसके कारण वो ये प्रॉब्लम हमें फेस हुआ, क्योंकि कंटिन्यू बारिश आ रही थी, कंटिन्यू बारिश आएंगी, सनलाइट नहीं गिरेगा, तो उसके कारण यही प्रॉब्लम होने वाला है। कोई भी मिट्टी रहे यही प्रॉब्लम होता है। तो ध्यान रखिए कि आप भी आपके किचन गार्डन में ऐसी कुछ बदलाव करके आपकी मिट्टी बहुत अच्छी कर सकते हैं और बहुत स्वस्थ कर सकते हैं। सबसे बड़ी ताकत है पेड़ की मिट्टी, उस वो अच्छी रहेंगी ना तो पेड़ की ग्रोथ तेज़ी से होंगी, उसमें वेजिटेबल अच्छे से ग्रो होंगे, वेजिटेबल बहुत अच्छे आएंगे और आ, अच्छी खासी आप सब्जियां ले सकते हैं अपने किचन गार्डन से। तो आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी क्या, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इसकी जो भी आपकी क्वेरी है आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बता सकते हैं। हम उसके ऊपर हमारे हम आपको पूरा आ, उसका समाधान करने की कोशिश करेंगे। हम लाइव में भी आते हैं, लाइव में भी समाधान करने की कोशिश करेंगे। आप जो भी प्रश्न है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं, और उसके ऊपर आप कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो बन बनाना चाहिए अगला वाला, तो आप हमें बता सकते हैं या टॉपिक भी बता सकते हैं, और आपको क्या प्रॉब्लम फेस हो रही है हमें वो भी बता सकते हैं, हम उसकी भी इंफॉर्मेशन देंगे। तो चलो दोस्तों, ये आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होंगी, तो प्लीज़ हमें कुछ सपोर्ट कीजिए, और चलो फिर से नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं दोस्तों।